मन्य अध्यक्ष मोदे दिली के अंदर दिली के प्रोदूसन को कम करने के लिए दिली के मन्य मुखमंत्री जी ने पिछले चुनाव के समय एक संकल्प लिया था और दिली के लोगों से वादा किया था कि दिल्ली में इस पांच वर्ष के दौरान दो करोण नए पौधे जो है लगाए जाएंगे दिल्ली के अंदर हमें इस बात भी खुशी है कि जो पांच साल में दो करोण पौधे लगाने का लक्ष था दिल्ली के ग्रीन बेल्ड को बढ़ाने के लिए चार साल में दो करोण पौधे लगाने का लक्ष मुक्रमंत्री जी के नित्युत ने सरकार में पूरा कर लिया है और हमें फरुसा है कि अगले एक साल में और हम बढ़ चड़ करके दिल्ली को हरा भरा बनाने के लिए विख्षारोपन अभियान को और टेजी के साथ चलाएंगे दिल्ली इस बात जब हमारी सरकार बनी थी दिल्ली के अंदर तो दिल्ली के अंदर जो ग्रीन छेतर था वो 20% के लगबग था जिस तरह से मुक्षमंत्री जीने प्राश्मिक्ता के आधार पर ग्रीन छेतर को बढ़ाने के लिए मॉनिटर तरीके से काम किया आज देश के अंदर जितने बड़े महानगर है उनमें सबसे ज़्यादा ग्रीन बेल्ड दिल्ली के अंदर डेबलप हो चुका है और वो 23.6 आज दिल्ली का ग्रीन बेल्ड हुआ है दिल्ली के अंदर जो प्रदूसर्ण को मापने के लिए दो पैमाने हैं एक है PM10 और PM2.5 दिल्ली के अंदर आज ये 2014 हमारी सरकार बनने के बाद से और अब तक का ये रिपोर्ट आई है देक्ष मोजए जिसको मैं सदन पटल पे भी रखना चाहता हूँ 2014 में दिल्ली के अंदर जो PM10 था इसकी मातरा हवाओं में एवरेज पूरे साल का जो एवरेज था 2014 में वो 324 था जो धिरे धिरे जो प्रयास किये गए धिरे धिरे आईस्ता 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 यानि 324 से 223 PM3 में कमी हुई है और PM2.5 में जो 2014 में 149 था वो घट करके 2022 में 103 हुआ है अगर एवरेज देखें तो हमारी सरकार बनने के बाद से दिल्ली की अंदर 31% दिल्ली के पलूशन को कम करने में हमें सफलता मिली है दूसरा जो पैमाना हम अध्यक्ष महोदे लेते हैं जो कैटेगरी होती है एर क्वाल्टी की उसको हम अलग-अलग गुट, मॉडरेट, वेरी पूर, वेरी पूर, सिवियर, सिवियर प्लस कैटेगरी में डिवाइड करते हैं दिल्ली के अंदर 2015 में 365 दिनों में से केवल 109 दिन थे जो पूर कैटेगरी के बाहर थे यानि अच्छे एर क्वाल्टी इंडेक्स में आते थे इस साल 2023 में एक नया रिकॉर्ड बना है, 109 जो 2015 में पूर कैटेगरी के बाहर जो एर क्वाल्टी के दिन थे इस साल अब तक 206 हो चुके हैं, ये बड़ा परिवर्तन दिल्ली के अंदर अर्विन केजरिवाल जी के नेतित में सरकार बनने के बाद हुआ है